नमस्कार दोस्तों, Pre DElEd प्री बीएड परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे तो उसमें एक टॉपिक है शिक्षण अभिरुचि, जहां से 30 अंक के 30 प्रश्न आते हैं। 100 अंक के पेपर में से 30 अंक के 30 प्रश्न शिक्षण अभिरुचि टॉपिक से आते हैं। यहीं से पता चलता है कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है और स्कोरिंग टॉपिक भी है। प्रैक्टिस वीडियो सीरीज चल रहा है जिसका ये पार्ट 9 है। ऑलरेडी पार्ट 8 तक के वीडियो अपलोडेड हैं, साथ ही साथ अन्य टॉपिक पर भी वीडियो अपलोडेड हैं। इस तरफ आई लिंक दिखेगा, वहां जाकर उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। इससे आपको आइडिया मिलेगा कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। छात्रों में श्रम का महत्व भावना का क्या अर्थ है? ठीक है, छात्रों में श्रम का महत्व, शारीरिक श्रम करने से मान सम्मान नहीं घटता है, सभी काम समान रूप से इज्जत वाले हैं, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता, ये सभी। क्या लगता है कौन सा राइट आंसर है? आप भी अपना आंसर जो है कमेंट बॉक्स नीचे दिया है, वहाँ पे 121 का क्या लगता है, ए लगता है तो ए लिख दीजिए, बी लगता है तो बी लिख दीजिए, इस तरह से लिखिए, आपका ही प्रैक्टिस होगा। तो यहाँ पे सही आंसर है ये सभी। श्रम करने से मान सम्मान नहीं घटता, काम समान रूप से इज्जत वाले हैं, काम छोटा या बड़ा नहीं होता, श्रम का महत्व भावना का अर्थ ये सभी हैं। अगला प्रश्न है शिक्षण अभिरुचि टॉपिक से। शिक्षण के लिए ज्ञान, प्रशिक्षण, अनुभव तथा अनुसंधान के अलावा और किस बात की आवश्यकता पड़ती है? अभिरुचि की, सकारात्मक अभिवृत्ति की, उपर्युक्त दोनों की, इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है सही आंसर क्या है? तो ऑप्शन सी जो है वो सही है, अभिरुचि की, सकारात्मक अभिवृत्ति की। शिक्षण के लिए ज्ञान, प्रशिक्षण, अनुभव तथा अनुसंधान के अलावा और किस बात की आवश्यकता पड़ती है? तो अभिरुचि की, सकारात्मक अभिवृत्ति की, तो उपर्युक्त दोनों राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है, शिक्षण अभिरुचि का एक महत्वपूर्ण पहलू यह भी है, शिक्षण को छात्र उन्मुख बनाने की क्षमता, छात्रों की क्रियाशीलता पर अंकुश लगाने की क्षमता, शिक्षण को रोजगार उन्मुख बनाने की क्षमता, ये सभी। क्या लगता है सही आंसर क्या है? आसान प्रश्न है, इसका सही आंसर जो है वो है शिक्षण को छात्र उन्मुख बनाने की क्षमता। ये सभी ऑप्शन हर बार सही हो जरूरी नहीं है, तो धोखा में ना रहें, ये सभी को हर बार सही में नहीं डालना है, सही समझना नहीं है। शिक्षण अभिरुचि का एक महत्वपूर्ण पहलू है शिक्षण को छात्र उन्मुख बनाने की क्षमता। क्रियाशीलता पर अंकुश लगाने की क्षमता, ये तो हो ही नहीं सकता भाई। शिक्षण को रोजगार उन्मुख, हाँ ये एक बार आप व्यवहारिक ढंग से सोच सकते हैं, लेकिन सबसे उचित आंसर तो ऑप्शन ए ही है।
अगला हमारा प्रश्न है, यह शिक्षक में न्याय और निष्पक्षता का गुण ना हो तो इसका क्या परिणाम होता है? इससे छात्रों का हित नहीं हो पाता, इससे शिक्षक की आत्मा मर जाती है, इससे शिक्षक विश्वास खो देता है और उसे सम्मान भी नहीं मिलता, शिक्षक निरंकुश बन जाते हैं। क्या लगता है सही आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन सी, इससे शिक्षक विश्वास खो देता है और उसे सम्मान भी नहीं मिलता, ये इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगले प्रश्न में चलते हैं। भारत में प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम की असफलता का कारण है। प्रौढ़ शिक्षा क्या है? बुजुर्ग व्यक्तियों को शिक्षा देना, ठीक है, ये होता है प्रौढ़ शिक्षा। ये असफल रहा तो इसका कारण क्या है? अनुदेशकों एवं अन्य कार्यकर्ताओं की लापरवाही, प्रौढ़ों के लिए किसी अतिरिक्त अभिप्रेरणा की व्यवस्था न होना, उचित निगरानी का अभाव, ये सभी। क्या लगता है क्या है राइट आंसर? आप भी लिखते जाइए ताकि आपका प्रैक्टिस हो। 125 का डी, यही इसका राइट आंसर है। लिखेंगे तो आपका भी प्रैक्टिस होगा, आप हाथ से लिखेंगे, हाथ भी काम करेगा, दिमाग भी काम करेगा, आँख भी काम करेगा, इससे आपको ऐसी चीज़ें अच्छे से याद हो जाएंगी। अगला हमारा प्रश्न है, स्कूल में नैतिक शिक्षा दिए जाने के संबंध में आपका क्या विचार है? स्कूल में नैतिक शिक्षा अवश्य दी जानी चाहिए। इस प्रकार की शिक्षा को अध्यापक को अपने व्यवहार द्वारा देना चाहिए। इस शिक्षा को स्कूल में देने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये सभी क्या होना चाहिए, क्या लगता है इसका आंसर क्या है? तो यहाँ लिख दिया है नहीं, तो ये सब नहीं वाला तो हो ही नहीं सकता, तो ये सभी भी नहीं होगा। ए और बी बच गया, तो स्कूल में नैतिक शिक्षा अवश्य दी जानी चाहिए, इस प्रकार की शिक्षा को अध्यापक को अपने व्यवहार द्वारा देना चाहिए। क्या लगता है क्या है सही आंसर इसका? बेस्ट आंसर क्या है? तो ए, 126 का ए, स्कूल में नैतिक शिक्षा अवश्य दी जानी चाहिए। नैतिक शिक्षा के दिए जाने के संबंध में आपका क्या विचार है? तो अवश्य दी जानी चाहिए। अच्छा प्रश्न था और थोड़ा कठिन भी लगा होगा ऑप्शन को देख के, लेकिन ए ही उसका उचित आंसर है। एक शिक्षक का निजी जीवन कैसा होना चाहिए? पद की गरिमा के अनुरूप होना चाहिए, अति गंभीर और दिखावापूर्ण होना चाहिए, चाहे जैसा हो इससे अंतर नहीं पड़ता, स्कूल के मानक के अनुरूप होना चाहिए। तो ए और डी में थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, बी तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, सी भी हम नहीं कह सकते, उत्तर गलत हो जाएगा अगर ऐसा उत्तर देंगे तो। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, पद की गरिमा के अनुरूप होना चाहिए। ठीक, तो ये हो गया। अगला हमारा प्रश्न है, स्वतंत्र भारत में शिक्षा के माध्यम की समस्या हल न होने का प्रमुख कारण क्या है? अंग्रेजी का दबदबा, भारत का एक बहुभाषी देश होना, भारत की राजनीति, इनमें से कोई नहीं। क्या लगता है, क्या लगता है इसका सही आंसर क्या है? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो सही आंसर इसका जो है वो है ऑप्शन बी, भारत का एक बहुभाषी देश होना। बहुभाषी मतलब एक से अधिक भाषा, अनेक भाषाएं भारत में बोली जाती हैं क्षेत्रवार।
जैसे साउथ में आप देखेंगे तो तेलुगु, तमिल, मलयालम, कन्नड़, इस तरह के विभिन्न भाषाएं हैं और वहाँ हिंदी आती भी नहीं, वहाँ के स्थानीय लोगों को, बहुत कम लोगों को आती है। तो स्वतंत्र भारत में शिक्षा के माध्यम की समस्या, भारत का एक बहुभाषी देश होना। अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ में भी जो स्थानीय बोलियां हैं, विभिन्न बोलियां हैं, उस पर शिक्षा देने की बात हो रही है। तो ये सब क्या है, बहुभाषी। अगला प्रश्न है कि शिक्षा का माध्यम ऐसी भाषा को बनाना चाहिए जिस पर जनसाधारण का आधिपत्य हो, जिसमें अच्छा सादृश्य उपलब्ध हो, जो समृद्ध हो, जो बाद में नौकरी के लिए उपयोगी हो। बहुत अच्छा प्रश्न है, क्या लगता है आपको इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए एक सौ उनतीस का? आप भी लिखिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए, जिस पर जनसाधारण का आधिपत्य हो। देखिए बी को भी पढ़ेंगे तो ये भी अच्छा लगेगा, ये भी अच्छा लगेगा, ये भी अच्छा लगेगा, लेकिन इन चारों में सबसे उचित जो है वो है ऑप्शन ए, इसलिए ऑप्शन ए ही सही है, तभी आपको नंबर मिलेगा। जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है भाग्य का अनुकूल होना, प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से ना भागना, अवसर प्राप्त करने की क्षमता का होना, ये सभी। क्या लगता है इसका आंसर क्या है? पहला तो हो ही नहीं सकता भाग्य से संबंधित, ये अवसर प्राप्त करने की क्षमता का होना, ये सभी तो पहला तो हो ही नहीं सकता। तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर है। प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना और परिश्रम से ना भागना जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए आवश्यक है। ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन सबसे उचित तो यही है ना, और ये सभी तो हो ही नहीं सकता क्योंकि पहला वाला भाग्य का अनुकूल होना, ये ऐसा कुछ नहीं होता, एक शिक्षक की दृष्टि से आप उसको नहीं चुन सकते। आपके विचार में प्राइमरी शिक्षा निःशुल्क करने से अध्यापक इसे गंभीरता से नहीं लेंगे, स्कूलों में शिक्षा का स्तर गिरेगा, साक्षरता बढ़ेगी, ये सभी। तो बहुत अच्छा प्रश्न है और क्या लगता है आपको इसका आंसर क्या है? तो बहुत ही अच्छा सा प्रश्न है और आंसर है इसका साक्षरता बढ़ेगी। प्राइमरी शिक्षा 1 से 5 को प्राइमरी स्कूल कहते हैं, लेकिन एक से आठ तक जो है निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है और शायद अब छत्तीसगढ़ में 1 से 12 तक निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान किया गया है। अध्यापक को अपने उस छात्र पर गर्व करना चाहिए जो यदि शिक्षक बन जाने, बन जाए तो समर्पण के साथ छात्रों के हित के लिए सदैव प्रयासरत रहे, अनैतिकता के प्रति शांतिपूर्ण विरोध दर्शाए, अपने जीवन के आदर्शों पर अडिग है, ये सभी। क्या लगता है इसका सही आंसर क्या होना चाहिए? तो ऑप्शन डी, मतलब यदि शिक्षक बन जाए तो समर्पण के साथ छात्रों के हित के लिए सदैव प्रयासरत रहे, अनैतिकता के प्रति शांतिपूर्ण विरोध दर्शाए, अपने जीवन के आदर्शों पर अडिग रहे, तो अध्यापक को अपने उस छात्र पर गर्व होगा। तो ऑप्शन डी ये सभी।
अगला प्रश्न है, यदि वाद विवाद प्रतियोगिता के लिए आपको निर्णायक यानी कि जज मंडल में शामिल कर लिया जाए तो आप प्रतिभागी के प्रदर्शन के अनुसार निर्णय देंगे, गर्व का अनुभव करेंगे, साथी निर्णायकों को ध्यान में रखकर निर्णय देंगे, विषय वस्तु पर बिल्कुल ध्यान नहीं देंगे। तो इसका सही आंसर जो है वो है ऑप्शन ए, प्रतिभागी के प्रदर्शन के अनुसार निर्णय लेंगे। हालांकि व्यवहारिक ज़िंदगी में आप साथी निर्णायकों को ध्यान में रखकर निर्णय देंगे ऐसा सोच सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। ठीक है, नंबर चाहिए तो ऑप्शन ए ही सही आंसर है। ठीक, अगला प्रश्न, नई नई बातें सीखने के लिए आवश्यक है कि नई नई पुस्तकों का अध्ययन किया जाए, नए नए स्थलों का भ्रमण किया जाए, अनुभवी एवं ज्ञानी लोगों का साथ पकड़ा जाए यानी उनके साथ में रहा जाए, ये सभी। तो क्या है, क्या लगता है क्या है ये सभी भाई? नई नई पुस्तकों का अध्ययन, नए नए स्थलों का भ्रमण और अनुभवी एवं ज्ञानी लोगों के साथ रहना, उनसे मिलना, बातें करना। तो ये है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर। अगला प्रश्न है, वीडियो को दोस्तों लाइक भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि अन्य वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। तो अगला है, मुझे सबसे अधिक परेशानी महसूस होती है जीवन मूल्यों में गिरावट से, अभिभावकों की उदासीनता से, अपने प्रधानाचार्य से, अपने छात्र छात्राओं से। ये आपसे पूछा जा रहा है कि आपको सबसे अधिक परेशानी होती है, तो क्या लगता है आपको इसका आंसर? आप नीचे कमेंट बॉक्स दिया है, वहाँ 135 लिखकर आपका ऑप्शन ए है तो ए लिख दीजिए, बी है तो बी, सी है तो सी। अगले वीडियो में इसका आंसर बता दिया जाएगा। दोस्तों वीडियो कुछ काम का लग रहा है तो ज़रूर इसको लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप, फेसबुक, टेलीग्राम जहाँ भी आप कर सकें एजुकेशनल ग्रुप में। और लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा लाल कलर में, तो उसको ज़रूर दबाइए दोस्तों। फिर बेल आइकन दिखेगा, उसको ज़रूर दबाइए। बेल आइकन इस तरह से दिखेगा आपको, उसको ज़रूर दबाएं ताकि अन्य वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। धन्यवाद।